हेलो फ्रेंड मैं हुनिक और आप सभी का स्वागत हमारे योट्यूब चैनल में सो फ्रेंड आज के इस वीडियो हम बात करने वाले जिंबाम्बे वर्सेस पाकिस्तान के भी जो थर्ड T20 मैच होने वाला है इसका ड्रीम 11 टीम का तो फ्रेंड ड्रीम 11 टीम देखने से पहले आईए दोनों ही टीमों का प्लेइंग 11 देख लेते हैं पीच रिपोर्ट के बारें बात कर लेते हैं उसके बार ड्रीम 11 टीम देखेंगे तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले बात करने वाले पाकिस्तान टीम के प्लेइंग 11 का तो देखे आपको फकर जमान 100% खेलते वे दिखाई दे देंगे पिछले दो मैस से उतना चप कर तो नहीं पाएं लेकिन आपको ही पता है फकर जमान एक बहुत बड़ा प्लेयर है और जिस मैच में टिक जाता है उस मैच में बहुत रन बनाता है इस वैसे फकर जमान को आप जुरू अपने टीम में रखेगा इस मैच में भी फकर जमान आपको तीन नंबर पे वैटिंग करते वे दिखाई दे दिंगे बात किया जब बाबा राजम का तो दीखे बाबा राजम बहुत एच्छे फॉर्म में पिछला मैच में लगबग अगर देखा जब पाकिस्तान टीम की तरफ से तो सारे ही बैस्टमेंट फ्लॉप रहते इकलौता बाबा राजम ता जिनोंने 41 रनों की बहुत एच्छी पारी खेली और ये हमारे टीम के कैप्टेन भी थे फ्रेंड और दोनों ही टीमों में सबसे हाईस्टी स्कूर इनी का रहा था बाबा राजम का ही रहा था और ये हमारे टीम के कैप्टेन थे और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया फ्रेंड इ रिजवान को भी जुरू अपने टीब में रखेगा देगे भले ही लाश्ट मैच में उतना अच्छा ना कर पाए हो लेकिन आपने अगर फर्स टी-20 मैच देखा होगा तो वहाँ पर इन्होंने 82 रनों की बहुत अच्छी पारी खेली थी फ्रेंट सो फॉर्म में तो है पिछले मैक में दुरभाग याप पुन आउट होगा लेकिन प्लेयर फॉर्म में इस वए से मैं बोलूगा यास मोहमद ध्रिजवान को आप जुरू अपने टीम में रखेगा यह आपके लिए इन्पॉर्टेंट रहने वाले बात के जब हफीस का तो दे देखा जाए तो उतना कुछ खास अभी कर नहीं पाएं सो इस वह से मैं बोलूगा हफीस को अगर आप छोड़ना चाहे तो छोड़ सकते हैं दाने सजीज आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाला है रीजन यह कि दाने सजीज बॉलिंग अच्छा खासा कर रहा लाश्ट मैच में दो विकेड भी लेकर आ रहा है साथी साथ दानी सजीज बैटिंग में भी आपको मतलब कर सकता है पॉइंट दिला सकता है पिछले मैच में आप देख लिए परफॉर्मेंस बहुत अच्छा खासा रहा था 22 रन इसने बनाया भी था साथी साथ दो पाकिस्तान टीम के सारी सर्फराज एमाद जो पहले पाकिस्तान टीम के कैप्टेन हुआ करते थे और अभी फिलाल प्लेंग लेवन में जगा उनको बड़ी मुस्किल से मिल पाती है लेकिन इस मैच में ज़्यादा तर चांस लग रहा है कि सर्फराज को मौका मिल सकता है क् आसीफ अली उतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं कर रहा है और यह मैच बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला एफरेंट चूँकि एक मैच पाकिस्तान टीम ने जीता है और एक मैच जिंबांबे टीम ने जीता है और यह फाइनल मैच है तो इस मैच में मुझे लगता है आ लास्ट मैच में नहीं खेलाया गया लास्ट मैच में हैदर अली के जगह पर यहासीफ अली को मौकण दिया गया लेकिन असीफ अली वी मैच देख हो गय थे और बॉलिंग भी देखा जा तो पूरा चार उबर इंसे बॉलिंग करवाया भी नहीं जा रहा है इस मैच में हो सकता है फ़हीम असरब के जगह पे एक बहुत अच्छा युवा प्लेयर है मुहम्मद वसीम जिसने पाकिस्तान सूपर लिग में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था जिसकी बदालत पाकिस्तान टीम में उसे मौका दिया गया है सो फ़हीम असरब के जगह पे मुहमद वसीम आपको खेलते वे दिखाई दे सकते हैं सो फ़हीम असरब को मत लिजेगा रिस्की रहने वाला है वही बात के जाया से हसन अली का तो हसन अली को इस मैच में रेश्ट दिया गया है फ्रेंट पिश्टा अब ही मतलब है टीट्वैंटी सिरीज के लिए हसन अली और साहीन अफरीदी दोनों को ही रेष्ट दिया गया है सो हसन अली और साहिन अफरीदी आपको T20 सीरीज में खेलते वे नहीं दिखाई देंगे सो इस मैच में भी नहीं खेलने वाले सो हसन अली को मत लीजेगा साहिन अफरीदी भी रेश्ट करेंगे हैरी सुरॉप आपको खेलते वे दिखाई देंगे बहुत अच्छा बॉलिंग भी कर रहे हैं, इनको आप जुरू अपने टिम में रखेगा, और अब इस सबसे बेश्ट बॉलिंग का बात करें, पाकिस्तान टिम में तो सबसे अच्छा मुहमद असनाइन बॉलिंग कर रहे हैं पिछला 2 मैच में 4 वीकेट ले चुके बहुत इच्छे फॉर्म में और हमारे टीम में भी रहे हैं पिछले 2 मैच में तो ऐसे मुहमद हसनाइन को आप जुरू अपने पाकिस्तान टीम में आपके लिए important रहने वाले और सदिकबाल उस्मान कादिर मुहमद असनेन हैरिस रौफ और यहां से दानिस अजीस मुहमद रिज्वान बाबा राजम और फकर जमान यह प्लेयर आपके लिए important रहने वाले फ्रेंट पाकिस्तान टीम की तरफ से आईए क्वेश्ट रहा एगा कि यहां तक आपने वीडियो को देख लिया dont subscribe अभी तक यार आपने लाइक और Subscribe नहीं कि आये तो प्लीस लाइक और Subscribe जरूँ कर दिजे तो लोड गे डिशन मिलता है क्भी 17 सब्सक्राइबेैक 22 प्लेइंग 11 का तो यहाँ से बात के जाए कामून हुकवे का तो प्लेयर बहुत अच्छा है अगर आप ट्राई करना चाहे तो कर सकते बैटिंग अच्छा कासा कर रहे पिछला दोनों ही मैच में अच्छा स्कोर किया हुए इन्होंने यहाँ पे देख सकते फर्स टी 20 में इन खेल पायते हैं लेकिन सेकेंड मैच में इनको मौका दिया गया है लेकिन वहाँ पे फ्लॉप रहे लेकिन आपको ही पता है टेलर कितने बड़े प्लेयर है ब्रेंडन टेलर बहुत ही जबड़ेस खेलते हैं और अभी इस वक्त देखा जाए तो जिमबाम्बी टीम के सबसे सीनियर प्लेयर है और सबसे बेस्ट प्लेयर है तो यहां से टेलर को आप जुरू अपनी टीम में रखेगा मदेवेरे का बात क्या है तो मदेवेरे देखिए बैटिंग करने के साथ साथ कुछ ओबर बॉलिंग भी कर सकता है और विकेड भी दिला सकते है जैसा कि आपने फ छ ख्लते हुए दिखाई देगा लेकिन कुछ खास प्लेयर नी इनको छोड़ दीजिगा सीन विलियमस फिलाल इंगर चलो और इस मैच में भी नहीं खेलेंगे सो सीन मीलियमस को मत लिजेगा चकबा का बात क्या तो चकबा भी नहीं खेलेंगा चकबा खेलते वे दिखाई तो दे देंगा लेकिन बहुत लेट से बैटिंग करने के लिए आते लेकर कोई फाइदा नहीं होगा जॉंगवे बहुत अच्छे फॉर्म में और पिछले मैच में मैं बता दू कि जॉंगवे को बहुत कमी लोग अप मैंने फिर भी जॉंगवे को अपने टीम में रखा था इनको अल राउंड परफॉर्मेंस देखकर और पिछले मैच में आप देख सकते हैं इन्होंने चार विकेट निकाला फ्रेंट जिनोंने भी देखें मेरे टीम से कहला होगा वह 100% विन की होंगे क्यूंकि हमारे टीम म में बाबर आजम कैप्परें थे बहुत लोगों ने रिजुआन को कैप्परेंग मनाया था लेकिन हमारे टीम के कैप्परेंग यह विकेट रिप्स काला हो कि जौंगवे को क्या मतलब क्याप्टैंग मना जा सकता है तो मैंने उसे बोला भी तो आपके मन में कोई भी डाउट होता है तो अपजुरू कमेंड कीजेगा तो आपके comment का जुरूर reply मिलेगा ही मिलेगा फ्रेंड अगर आपका comment अच्छा हुआ अगर लगेगा मुझे reply करना चीए तो मैं संग-संग reply करूँगा हो सकता है कभी का बार late भी हो जाता है क्योंकि कुछ काम रहता है जिस वह से मैं संग-संग reply नहीं कर पाता हूँ लेकिन कभी का बार मैं संग-संग reply कर देता हूँ तो आप लोग जरू comment कीजे comment करने से आपका ही फायदा है अब देख लिए पिछला मैच में जिस बंदे ने मुझे comment करके पूछा कि जौंगवे को captain मना सकते क्या मैंने उसे बोल दिया हाँ captain मना सकते है और उसने captain मनाया होगा तो 100% grand league में बह रजा का बाद किया तो अल्रेडी यह startling से ही मतलब इस series से बाहर हो चुके क्योंकि यह injured है तो रजा भी नहीं खेलने वाले रियान बर्ल बहुत एच्छे form में इनको जुरू अपनी टीम में रखेगा पिछले मैच में दो विकेट लेकर आ रहे हैं तो इनको आप जुरू अपनी टीम में रखे बॉलिंग बहुत अच्छा कर लेते साथी साथ बैटिंग भी कर सकते हैं मुटमबामी को छोड़ दिये नहीं खेलने वाला है नगराबा आपको खेलते वे दिखाई देगा मुज़रा बानी यह दो बॉलर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले तीरी पानो नहीं खेलेगा मभूता नहीं खेलेगा यह फकरम नहीं खेलेगा और मसक दसदा में भी आपको खेलते वे दिखाई दे लेगा लेकिन कुछ खास प्लेयर मुझे लगता नहीं है तो इन्हें आप छोड़ दीजेगा बात कर लेते पीछ रिपोर्ट का उसके बा और स्लो पीछ यहाँ पर बैटिंग करना बहुत ही जादा मुस्किल है फ्रेंड पिछले मैच में तो आपने देखी लिया हुआ एक सो आठारा ही रन हाइस्ट गया था फ्रेंड और फॉस्ट मैच में भी एक सो उन्चास रन मतलब जादा बड़ा इसको आप उमीद मत किज जाता है जिसमें से फास्ट बॉलर ने 11 विकेट निकाला तो और इस पीनर ने सिर्फ पांच विकेट निकाला तो मतलब यह आकड़े भी आप देखकर आपको अंदाजा तो लगी गया होगा कि यहाँ पर इस्पीनर को मकाबले फास्ट बॉलों को जादा विकेट मिलता है और बैटिंग करना थोड़ा सा स्पीच पे मुश्किल होता है फ्रेंट सो देखिए इनी सब बातों को ध्यान में रखते हैं आज का हमने ड्रीम लेवन टीम तैयार किया हुआ है तो आईए अब डिरेक्ट ड्रीम लेवन टीम देख लेते हैं तो आईए यहां पर सबसे पहले बात करते हैं विकेट कीपर सेक्शन की तो यहां पर विकेट कीपर में मुहमद रिजवान और टेलर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले इन दोनों को जुरू अपनी टीम में रखिएगा और यहां से चक्वा को छोड़ दि का तो बैटिंग में बाबार आजम और फॉकर जमान को जुरू अपने टीम में रखिएगा यह दो प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले सरजील खान नहीं खेलेंगे कामुन हुकवे आपको खेलते वे दिखाई देगा आप चाहे तो ब्रेंडन टेलर के दानिस अजीज बहुत अच्छा प्लेयर है इससे आप जुरू अपने टीम में रखिएगा बैटिंग बॉलिंग दोनों ही अच्छा घासा कर सकता है मारुमानी को बत लिजेगा नहीं खेलने वाले बात करते हैं आसे ओल राउंडर में तो आल राउंडर में हफीज को आप यहाँ से बात किया रैयान बरल का तो बहुत एच्छे फॉर्म में लाश्ट में बहुत कमाल का बॉलिंग करके आ रहा है तो यहाँ से रैयान बरल को जुरू अपने टीम में रखिए बैटिंग बे अच्छा खासा कर लेता है नवाज नहीं खेलेगा जॉंगवे बहुत ए रेष्ट दिया गया साहिन अफ्रिदी को रेष्ट दिया गया मसक दस्दा कुछ खास बॉलर है नहीं सो इनको छोड़ सकते हैं नगराबा प्लेयर अच्छा अगर ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं उस्मान कादिर यहां से इंपॉर्टेंट रहने वाला है मुझराबानी क त्राई करना चाहें तो कर सकते हैं मुहमाद हसनेन और हारीस रॉप यहां से हमने तीन बॉलर को रखाऊ उस्मान कादिर मुझे कुछ खास प्लेयर लगे नहीं अर्साद इक बाल को देख़े अगर आप लेना चाहें तो ले सकते प्लेयर बहुत ही जबर जसते बॉलिंग अच्छा खासा कर लेता है और इसके इलावा कुछ खास प्लेयर नहीं है अब बात कर लेते कैप्टν और वाइस कैप्टान की तो देखे कैप्टन के लिए मैं तो बोलूगा बाबर आजम आपके लिए भी भी सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट रहेंगे और वाइस कैप्टेंग यहां से आप मुहम्मद रिजवान को बना सकती क्योंकि रिजवान भी बहुत ही अच्छा मतलब बैटिंग करते हैं फ्रंट आपने फॉर्स्टी क 안 Daews फॉर्स्टी में देखा ही होगा 82 रनों को इन्होंने बहुत एच्छी पारिक खेली थी 7 बाबर आजम बहुत अच्छे फॉर्म में लास्ट मैच में सारा ही पाकिस्तान का बेटी फ्लॉप रहा था लेकिन वहां पे बाबर आजम ने बहुत अच्छी पारिक खेली 41 रन लाइएगा दूसरे टीम में आप कैपंटन वाइस कैपटन आप देखे कैपटन मोहम्मद द्रीजवान को बना दीजगा और वाइस कैपटन बावर आदागल Yukar को बना दीजेगा सकते हैं ौहाँ से Scr Sales क कॉछ advances क्पिसरे इस तरीका से थोड़ा बहुत आप changes करके भी मतलब आप 4-5 टीम बना सकते हैं जैसे कि यहाँ पे दिखिए बॉलर में भी थोड़ा बहुत change कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर अगर हमने उस्मान कादिर को रखा हुआ है तो अगर आप second team बना रहे तो वहाँ पर अरसद इकबाल को अपने टिम में ले सकते हो बॉलर के रूप में साथ ही साथ यहाँ पर अगर हमने टेलर को रखा वह तो सेकेंड टिम में आप इसको रख सकते हो क्या नामे उसका कामुन होकवे जो है ओपनिंग बैस्टो ने जिमांबे का उसको आप रख सकते हो मतलब एक दो चेंजिस करक अगर अबी तक आप मेरे टेलग्राम पर ज्याइन नहीं हो पार है या फिर कोई प्रॉल्म हो रहा है तो मुझे इंस्टरीग्राम पर मैंसेज मेसेज कर सकते हो वहाँ पर मैं आपको बता दूँगा कि आप कैसे टेलिग्राम पर जॉइन हो सकते हो इस वीडियो के डिस्क्रिप्सम मैंने अपने इंस्टाग्राम का लिंक भी दे रखा है वहाँ पर हम लोग परस्नली भी बात कर सकते हैं अगर किसी को मुझसे परस्नली बात कर सकता है विडियो के डिस्क्रिप्सम में इंस्टाग्राम का लिंक दे दिया है इंस्टाग्राम पर अगर आप मैसेज करेंगे तो वहाँ पर भी आपको रेप्लाई मिलेगा फ्रेंड साथी साथ अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट हो कोई भी सो आप लोग कमेंट जरू कीजए इस वीडियो को यही पर एंड करते हैं तब तक लिए जय हिंद बन्ने मातरम